जैसे ही मैंने अपना खिर्की खोला मैंने देखा कि एक स्किन वॉकर मेरे खिर्की के तरफ दौरते वो आ रहा था कि तभी एक रात में अचानक से उठा और मैंने सुना कि मेरे खिर्की के तरफ से एक अजीब सी आवाज आ रही है ऐसी आवाज सुनकर मैं डड़ गया और मैंने अपने भाई को उठाया मेरे कहने पर वो खिर्की के पास गया और उसने पर्दा हटाया और जैसे ही उसने खिर्की खोला उसने देखा कि एक स्किन वॉकर हमारी खिर्की के तरफ दौरते वो आ रहा था कि तभी वो हमारे खिर्की के रेलिंग पे आके चड़ गया और चिलाने लगा वो हमारे घर के अंदर घुशने ही वाला था कि तभी वहां से गिर गया और ऐसा डड़ाबना द्रिश देख के मैं अचानक से उधरी बिहोश हो गया अगले दिन मेरे भाई ने मुझे उठाया और बताया कि वो स्किन वाकर गिरते ही उधरी गायब हो गया और उस रात के बाद से हमारे साथ ऐसा कभी कुछ भी नहीं हुआ